हेलो फ्रेंड्स आयार सीटी सी आपके लिए मई माह दोजार चोबीस में दक्षिन भारत यात्रा का बहुती मज़ेदार और शानदार किफाईती टूर पेकेज लेकर आया है पेकेज के तहट आप भारत गोरो टूरिष्ट ट्रेंज से बहुती सस्ते में साउथ इंडिया के प्रमुख तीर तस्तलों की यात्रा करेंगे पेकेज में आना जाना रहना खाना और गोमना फिरना सब शामिल है है ना मज़ेदार बात इस वीडियो में हम डक्षिन भारत यात्रा पेकेज की पूरी जानकरी देंगे मसलन पेकेज के तहट यात्रा कहां से शुरू होगी कब शुरू होगी यात्रा कितने दिन की होगी यात्रा में शामिल होने के लिए बोर्डिंग स्टेशन कौन कौन से होंगे यात्रा के दोरान कब कब कहां कहां जाएंगे और क्या क्या देखेंगे पेकेज में क्या-क्या शामिल है पेकेज का किराय कितना है और पेकेज की बुगिंग कैसे कराएं ये भी बताएंगे आप वीडियो के अंतर तक हमारे साथ बने रहिएगा वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें धन्यवाद तो आईए शुरू करते हैं पेकेज डिटेल्स ग्यारह रात्री और बारा धिवस के इस यात्रा पेकेज की शुरूवाद तीन मई दो जार चोबीस को होगी यात्रा के तहट आप कन्या कुमारी, मदुरई, मल्लिकारजुन जोतिरलिंग, रामेश्वरम, तिरुपति बालाजी और त्रिवेंद्रम की यात्रा करेंगे पेकेज में रेल और बस जन्नी सहित, होटल, भोजन और यात्रा बिमा शामिल है पेकेज के तहट यात्रा के शुरुवात तो जैपूर से होगी, लेकिन यात्रिगन, अजमेर, भीलवाडा, चित्तोडगर तथा उद्यपूर स्टेशन से भी बोर्डिंग कर सकेंगे अर्थात यात्रा में शामिल होने के लिए रेल में चड़ सकेंगे और वापसी में उतर सकेंगे यात्रा कारेकरम डे वन, निर्धारित कारेकरम के अनुसार, आपकी ट्रेन तीन मईई 2024 को जैपूर स्टेशन से प्रस्तान करेगी और मार्ग में आने वाले बॉर्डिंग स्टेशनों से बैठने वाले यात्रियों को लेती हुई आगे बढ़ेगी डे टू, डे नाइट ट्रेन जरनी डे थ्री, यात्रा के तीसरे दिन आपकी ट्रेन कुडाल नगर स्टेशन पहुँचेगी जहां से आप बाई बस रामेश्वरम जाएंगे होटल में चेक इन करेंगे और फिर स्री रामनात स्वामी मंदिर में दर्शन करने जाएंगे डे फोर, रामेश्वरम से बाई बस मदुरे आकर मिनाक्सी अमान मंदिर में दर्शन करेंगे रात को आपके ट्रेन मदोरी से कन्या कुमारी के लिए प्रस्थान करेगी ओवरनाइट जर्नी इन दे ट्रेन डे फाइब कन्या कुमारी पहुचकर होटल में चेक इन करेंगे और फिर रॉक मेमोरियल गांधी मनडपन, कुमारी अम्मान मंदिर तथा संसेट पोईंट की विजिट करेंगे रातरी विष्णाम कन्या कुमारी में ही करेंगे दे 6 सवरे कन्या कुमारी से त्रेविन रम जायेंगे वहाँ स्री पदमनाप स्वामी मंदिर और कोवलम बीच की विजिट करेंगे तथा रात्री में मरकापूर स्टेशन के लिए प्रस्थान करेंगे Day 7, Day 9 ट्रेन जरनी Day 8, मरकापूर पहुँचकर वहाँ से मल्यकार्जुन जोत्यलिंग मंदिर में दर्शन करने जाएंगे दर्शन के बाद वापस मरकापूर स्टेशन आएंगे और ट्रेन रेनिगुन्टा के लिए प्रस्थान करेंगे Day 9, रेनिकुंटा पहुचकर वाँ से गौर्वेंट बसुद्वारा तिरुपती बालाजी दर्शन करने जाएंगे Day 10, तिरुपती से रेनिकुंटा स्टेशन आएंगे और फिर रिटरन जरनी के लिए प्रस्तान करेंगे Day 11, Day 9 ट्रेन जरनी Day 12, मार्ग में आने वाले डी बोर्डिंग स्टेशन, जैपूर, अजमेर, भीलवाडा और चितोडगर पर उतरने वाले यात्रियों को ड्रोप करती हुई ट्रेन आगे भड़ेगी और उदेपूर पहुचेगी और इस तरहें हसीन यादों के साथ आपकी दक्षिन भारत तिर्थ यात्र का सुखत समापन होगा इस यात्रा पेकेज का शुरुवाति किराया है 30,550 रुपे प्रची वेक्ती पेकेज के बारे में अधिक जानकरी और बुकिंग के लिए इस वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन में दिएगे लिंक पर क्लिक करें आपकी यात्रा मंगल में हो आपको अमारा ये वीडियो कैसा लगा क्रिप्टा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना नहीं भूलें वीडियो को लाइक और शेयर करें तो आप चैनल को सब्सक्राइब पविश्य कर लें धन्यवाद झाल